एक पतली संकरी गली में पवन और तूफान की मुलाकात हुई। तूफान ने पवन से कहा कि हे पवन, हम दोनों एक ही पिता की संतान हैं, हम दोनों भाई हैं, फिर भी लोग तुम्हें देखकर खुश हो जाते हैं, उनके चेहरे पे मुस्कान आ जाती है और मुझे देखकर भयभीत होते हैं, उनके चेहरे पे भय छा जाता है, वो अपना चेहरा तक छुपा लेते हैं, ऐसा क्यों? तो पवन ने कहा कि हाँ भाई, हम दोनों एक ही पिता की संतान हैं, पर मैं धीमी गति से बहता हूँ, अपने साथ सुगंध लिए मंद गति से आता हूँ और लोग मुझे देखकर प्रसन्न हो जाते हैं, और तुम जब आते हो तो अपने साथ एक चक्र लिए हुए आते हो और इस चक्र में कई सारे पेड़ पौधे, जीव जंतु, मनुष्य फंस जाते हैं। तो लोग तुमसे बचने के लिए, तुम्हारे चक्रव्यूह से बचने के लिए अपना चेहरा छुपा लेते हैं, भयभीत हो जाते हैं, अपने आप को छुपा लेते हैं। shriman, रिश्ते में भी कुछ ऐसा ही होता है। यदि हम हमारे चेहरे पर मुस्कान लिए हुए सभी से मिलते हैं, हमारे हृदय में सभी के प्रति प्रेम होता है, तो लोग हमसे प्रसन्न होते हैं, हमसे मिलकर उनका चित्त प्रसन्न होता है। और यदि हम हमारे मन में भीतर कुछ कटुता छुपाए रखते हैं, लोगों के प्रति हमारे मन में वैर भाव होता है, कोई ना कोई चाल हम चलते रहते हैं, षड्यंत्र चलते रहते हैं, तो लोग हमसे मिलते हुए कतराते हैं, लोग हमसे भयभीत होते हैं और हमसे दूर भागते हैं। ऐसा रिश्तों में भी अक्सर देखने को मिलता है। तो अपना स्वभाव जो है वो पवन के जैसा शीतल और मधुर होना चाहिए, तूफान की तरह चक्रव्यूह वाला नहीं होना चाहिए। राधे राधे।